Everyone welcome to my channel. आज के इस वीडियो में हम लेकर आए आपके लिए एक ज़बरदस्त टॉपिक, वह है LCR paripath. तो आइए शुरू करते हैं इस ज़बरदस्त टॉपिक को एक ज़बरदस्त तरीके से। ये टॉपिक आपको बोर्ड एग्जाम की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है। तो देखिए ये LCR circuit है, तो हम इसके लिए अगर थ्योरी की बात करें तब क्या करेंगे, किसी प्रत्यावर्ती परिपथ में, किसी प्रत्यावर्ती ये क्या है, एक परिपथ में प्रेरकत्व एल यानी प्रेरकत्व एल की एक कुंडली और धारिता सी का संधारित्र और प्रतिरोध आर को श्रेणी क्रम में जोड़ देते हैं। ठीक है, श्रेणी क्रम में क्या कर देंगे, जोड़ देंगे। तो जोड़कर और इनके सिरों के बीच और इसमें एक क्या लगा देंगे, प्रत्यावर्ती धारा स्रोत लगा देंगे। तब जैसे ही हम इनके सिरों के बीच प्रत्यावर्ती धारा स्रोत लगा देते हैं, तब जो प्रतिरोध आर है, प्रतिरोध आर के सिरों के बीच एक प्रेरित विभवांतर, ये we are क्या है जो ग्रीन कलर का लिखा हुआ है, ये एक प्रेरित विभवांतर इसके सिरों के बीच उत्पन्न हो जाता है। तो ये प्रेरित विभवांतर और धारा आई के बीच जो कलांतर होता है वह समान कला में होता है। अब देखिए कलांतर का मतलब इसके बीच जो बनने वाला एंगल है यानी जो कोण बन रहा है, तो ये देखिए ये we are का क्या है, ये एक ग्राफ we are का और इसी पर धारा भी बन रहा है, यानी ये इसी के समान कला में है। अब बात करते हैं जो प्रेरकत्व यल है, तो प्रेरकत्व यल के सिरों के बीच भी एक प्रेरित विभवांतर वी एल उत्पन्न हो जाता है। तो देखिए ये जो वी एल और, और धारा आई के बीच जो कलांतर होगा वो 90 अंश अग्रगामी होगा। यहाँ पे देखिए ऊपर की ओर है, यानी यहाँ से क्या है, आगे की तरफ है। ठीक है, इसको यहाँ तक रहता तो ठीक रहता, लेकिन यहाँ से ये आगे की दिशा में है और कितने अंश की डिग्री पे है, 90 अंश डिग्री पे है। तो हम इसको कह सकते हैं कि जो प्रेरकत्व यल है इसके सिरों के बीच उत्पन्न जो विभवांतर प्रेरित विभवांतर वी एल है वह धारा आई से कला में 90 अंश अग्रगामी है। इसके बाद बात कर लेते हैं जो आपका संधारित सी है, तब यहाँ पे कहेंगे कि संधारित सी के सिरों के बीच भी एक प्रेरित विभवांतर उत्पन्न वी सी हो जाता है। अब प्रेरित विभवांतर वी सी और धारा आई के बीच जो कलांतर होता है वह 90 अंश पश्चगामी होता है। पश्चगामी यानी नीचे की ओर हो रहा है, तो इसे कौन सी कहेंगे, 90 अंश पश्चगामी होता है। अब देखिए ये अग्रगामी हो गया और ये पश्चगामी हो गया, तो इनके बीच अगर हम परिणामी विभवांतर यहाँ पे इस बिंदु से यहाँ तक की परिणामी विभवांतर निकालें तो इस वी एल को वी सी से क्या कर देंगे, घटा देंगे, तो हमारा क्या निकल कर आ जाएगा, आपका परिणामी विभवांतर निकल कर आ जाएगा। अब इसके बाद LCR circuit के बीच अगर परिणामी विभवांतर की बात करें तो इसका जो सूत्र होता है वो होता है डियर स्टूडेंट आपका V square equal V आर यानी ये प्रतिरोध के लिए के सिरों के बीच प्रेरित विभवांतर we are का स्क्वायर प्लस अंडर रूट, इसमें जो सारी ब्रैकेट में ये जो परिणामी विभवांतर है V L minus V C का होल स्क्वायर, ठीक है, ये हो गया। अब देखिए हम जानते हैं ये जो we are है, ठीक है, we are यानी कि जो we are बराबर क्या होता है, आई इंटू are होता है, ठीक है, ओम का नियम हमने पढ़ा है। तब यहाँ से आपका हो जाएगा भी का स्क्वायर इक्वल I R, यहाँ पे दो स्क्वायर है तो आई का स्क्वायर हो जाएगा और आर का स्क्वायर हो जाएगा, आई का स्क्वायर इंटू आर का स्क्वायर प्लस, अब देखिए वी एल, वी एल बराबर हम जानते हैं, देखिए स्टूडेंट हम जानते हैं कि वी एल इक्वल होता है आई एक्स एल और वी सी बराबर होता है आपका आई एक्स सी, ये हम लोग पढ़ चुके हैं। यहाँ पे पुट कर देंगे, वी एल की जगह पे क्या पुट कर देंगे, आई एक्स एल और माइनस वी सी की जगह पे पुट कर देंगे I X C, I X C का होल स्क्वायर, ठीक है, ये हो गया डियर स्टूडेंट। अब देखिए ये हो गया भी का स्क्वायर इक्वल आई का स्क्वायर are का स्क्वायर प्लस, अब देखिए आई इसमें भी आई इसमें भी है, दोनों का क्या है स्क्वायर, तो आई स्क्वायर को हम क्या कर देंगे, बाहर कर देंगे, ठीक है, ये स्क्वायर था इसलिए आई स्क्वायर को हम बाहर कर दिए, तो आपको ब्रैकेट में बचा X L minus X C का होल स्क्वायर, ये हो गया। अब देखिए करते क्या है कि आई स्क्वायर इसमें भी है, इस टर्म में भी और इस टर्म में भी आई का स्क्वायर है यहाँ पे, तो इस आई स्क्वायर को हम कॉमन ले लेंगे, तो कॉमन ले लेंगे तो आपका आ जाएगा, यहाँ पे हम आई का स्क्वायर कॉमन लेंगे तो आपका ब्रैकेट में बचेगा, यानी यहाँ पे मझला कोष्टक लगेगा क्योंकि छोटा कोष्टक लग चुका है, बचेगा आर का स्क्वायर प्लस ब्रैकेट में एक्सएल माइनस एक्स सी का होल स्क्वायर और यहाँ पे मझला कोष्टक बंद हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे आई स्क्वायर जो है ये मल्टीप्लाई में है, ठीक है, तो मल्टीप्लाई में है तो इधर आएगा, बराबर के इधर आएगा, तो पक्षांतर का रूल कहता है कि ये डिवाइड में हो जाएगा, यानी भाग में हो जाएगा, इसके नीचे हो जाएगा, तो ये हो जाएगा भी का स्क्वायर अपान यहाँ से आपका आई का स्क्वायर इक्वल, देखिए आई का स्क्वायर नीचे आ गया, इक्वल हो जाएगा यहाँ से आर का स्क्वायर, ये आर का square plus XL minus XC का होल स्क्वायर, ये हो जाएगा। अब देखिए हम जानते हैं कि जो प्रतिबाधा का सूत्र था जेड बराबर we by आई हमने पढ़ा था, ठीक है, ये चीज़ हमने पढ़ा था। तो यहाँ पे दोनों का स्क्वायर तो जेड का क्या हो जाएगा, स्क्वायर हो जाएगा, तो ये हो जाएगा जेड का स्क्वायर, यानी प्रतिबाधा के लिए हम लिख देंगे यहाँ पे प्रतिबाधा सूत्र, या आप यहाँ पे भी लिख सकते हो प्रतिबाधा के लिए।
जेड का स्क्वायर इक्वल आर का square plus X L minus X C का होल स्क्वायर, ये हो गया। अब देखिए यक्सी बराबर आपका एक्स सी बराबर होता है वन बाई ओमेगा सी और एक्स एल बराबर आपका होता है, हम लोग निकाल चुके हैं कि ओमेगा एल, ठीक है। तो आप इसकी जगह पे एक्स एल की जगह पे क्या पुट कर देंगे, ओमेगा एल, और एक्स सी की जगह पे वन बाई ओमेगा सी। तो देखिए यहाँ पे तो आपका हो जाएगा यहाँ से जेड का स्क्वायर इक्वल आर का स्क्वायर प्लस एक्सएल की जगह पे क्या पुट करेंगे, omega L, omega L minus X C की जगह पे क्या पुट करेंगे, one by omega C, one by omega C का होल स्क्वायर। अब देखिए करते क्या है यहाँ पे, ये तो ये हो गया। अब इसके बाद हम इसका दोनों तरफ का रूट ले लेते हैं। अब देखिए रूट कैसे लेते हैं, करड़ी जिसे कहते हैं। तो इसका अगर करड़ी ले लें तो ये हो जाएगा जेड का स्क्वायर और इसका भी ले लें तो हो जाएगा आर का square plus omega L minus one by omega C का करड़ी, ठीक है, का रूट ले लिए हम। अब देखिए रूट की जो वैल्यू होती है, जैसे यहाँ पे जेड स्क्वायर है, ठीक है, जेड का स्क्वायर है, रूट की जो वैल्यू होती है वो पावर पे वन बाई टू होती है, पावर पे वन बाई टू, तो टू से टू क्या हो गया, कट गया, यहाँ पे क्या बचा, केवल जेड बचा, ठीक है। या जेड का स्क्वायर आप कर दोगे तो ये रूट हट जाता है, स्क्वायर से रूट हट जाएगा, तो यहाँ केवल बचेगा क्या, जेड, ठीक है, यहाँ पे केवल बचेगा जेड। तो जेड बराबर आपका आ जाएगा आर का square plus omega L minus one by omega C का, यहाँ पे होल स्क्वायर रहेगा, ये हो जाएगा होल स्क्वायर, ये हो गया। अब देखिए यहाँ पे वोल्टेज भी और धारा आई के बीच है ना, अगर फिर इसके बाद इसके बीच का हम कोण निकालेंगे तो हम यहाँ पे लिख देंगे कि वोल्टेज भी, यहाँ लिख दीजिए, ये प्रतिबाधा का सूत्र हो गया, वोल्टेज भी और धारा आई, धारा आई के बीच कलांतर फाई हो तब, कलांतर फाई हो तब। देखिए यहाँ पे कलांतर वोल्टेज और धारा के बीच जो कलांतर ये क्या है, फाई है, यहाँ पे हमने फाई लिखा है, फाई का जो सिंबल होता है कुछ ऐसे होता है, ठीक है, बीच से कटा हुआ। तो कलांतर क्या हो, फाई हो, तब के लिए जो फार्मूला निकलेगा आपका, तो ये हो जाएगा देखिए टेन टेन फाई इक्वल आपका हो जाएगा V L minus V C upon A V L minus V C upon V R हो जाएगा। ठीक है, तो देखिए आपको सिंपली करना क्या है, उसी तरह कर देना है जैसे हम ऊपर किया हूँ। वी एल की जगह पे हम क्या रख सकते हैं, देखिए यहाँ पे हमने वी एल की जगह पे क्या रखा था, I X L, I X L, तो वी एल की जगह पे आई एक्स एल रख दीजिए। तो यहाँ से हम रख देंगे आई एक्स एल और माइनस वी सी की जगह पे हमने क्या रखा था, आई एक्स सी अपान वी आर। वी आर आपका जो निकल कर आया था वो क्या निकल कर आया था, वी आर आपका, वी आर क्या है, प्रतिरोध है। तो वी आर की जगह पे हमने यहाँ पे देखिए निकाला था, वी आर की जगह पे आई आर, तो यहाँ पे पुट कर देंगे वी आर की जगह पे आई आर. अब देखिए क्या करते हैं कि सिंपली आई इसमें से क्या कर लेंगे, दोनों में आई तो कॉमन ले लेंगे। आई हमने कॉमन ले लिया तो ब्रैकेट में बचा X L minus X C upon I into R. अब देखिए आई से आई क्या हो गया आपका, कट गया, तो कलांतर टेन फाइव बराबर आपका आ गया, ये हो गया XL minus XC upon R. अब देखिए हम जानते हैं यहाँ पे, यहाँ पे आपको हम बता दें कि एक्सी बराबर हमने ऊपर क्या निकाला है, आप देख सकते हैं यहाँ पे एक्सी बराबर वन बाई ओमेगा सी निकाला है। तो यहाँ से आप पुट कर देंगे कि यहाँ पे लिख देंगे एक्सी बराबर वन बाई ओमेगा सी और एक्स एल बराबर ओमेगा एल। अब यहाँ पे सिंपली पुट कर देंगे, इसके बीच जो कलांतर होता है वो निकल कर आ जाएगा। टेन फाइव बराबर हो जाएगा ओमेगा एल, एक्सएल की जगह पे omega L minus one by omega C upon R. देखिए आपको बोर्ड एग्जाम में इसके बीच कलांतर पूछेगा और प्रतिबाधा का सूत्र पूछेगा, ठीक है। तो ये चीज़ आपके पूछता है, तो इस चीज़ को आप जरूर अच्छे से तैयार कर लीजिए, एक बार फिर से देख लीजिए और स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं इसका, ठीक है। और फिगर देख सकते हो आप, ये इसका फिगर है। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, साथ ही चैनल पे नया तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि हमारे चैनल पे लगभग आपको सभी प्रकार के सब्जेक्ट की तैयारी कराई जाती है, वो भी आसान शब्दों में।